कल रात को भारी मौसम और रोमांटिक मौसम में इस बाइक को इसने चलाया और इस बाइक को जब इसने चलाया तो भाई बरसात हो गई दिल्ली में, तो कॉमन सी बात है पानी तो भरेगा ही भरेगा। अब उस बरसात के पानी में गाड़ी का इंजन पूरा का पूरा डिप हो गया। अब उसको डर है इस चीज़ का कि भाई इंजन में कोई आगे जाके कोई परेशानी ना आ जाए। अभी तो कोई परेशानी नहीं है, बट वो मेरे पास लेके आया। तो इस सिचुएशन को समझते हुए मैं इस गाड़ी का इंजन ऑयल निकालूंगा, ऑयल फिल्टर निकालूंगा, एयर फिल्टर निकालूंगा और चेक करूंगा इस गाड़ी में क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं और क्या क्या होंगी, और आपके साथ शेयर करता हूँ फटाफट। फटाफट से इस मोटरसाइकिल को रैंप पे उठाते हैं ऊपर और इस गाड़ी का इंजन ऑयल निकाल के, ऑयल फिल्टर खोल के, एयर फिल्टर खोल के देखते हैं इसके अंदर कितना ज़्यादा पानी गया है, कितना ज़्यादा पानी नहीं गया है, और इससे कोई इंजन में हार्म तो नहीं होगा, ये तो नहीं होगा कहीं आपकी गाड़ी अब चलती रहेगी रोड पर और आगे जाके दिक्कत आएगी। तो ये सब चीज़ें चेक करते हैं और पूरा डिटेल में समझते हैं। तो भाई सबसे पहले तो हम इसका क्लच का वाला बोल्ट खोलेंगे ताकि क्लच के बोल्ट के अंदर हमें पता लग जाए। देखो दो बोल्ट होते हैं इसमें ऑयल कनेक्ट खोलने के लिए। एक तो बोल्ट ये होता है जिसको हम खोल रहे हैं अभी राइट now, यह है क्लच का बोल्ट। इसके अंदर जो ऑयल होता है वो हमें पता लग जाता है कि कितना ऑयल क्लच के अंदर जो ऑयल है वो निकल रहा है। एक तरीके से ऑयल बहुत ईजी वे में निकल जाता है क्लच की साइड से भी और मेन इंजन से भी। तो इसके जो दो बोल्ट हैं ये खोल रहे हैं, ये हमारा बोल्ट खुल चुका है। ये ओ भाई साहब, तो पानी भरा हुआ है इसके अंदर। तो भाई मतलब ये कि इंजन कस्टमर ने सही किया कि बंदा लेके आ गया। देखो इसे बोलते हैं एकदम समझदारी। ऐसे ही वो चलाता रहता है और वो सोचता कि सर्विस का टाइम आएगा और चलाऊंगा, जब तक तो इंजन बोल जाता गाड़ी का। अब इसका वो वाला, अब ये देखो यहाँ से क्लच का बोल्ट खुल गया, क्लच का ऑयल खुल गया। अब हम खोलेंगे मेन इंजन का बोल्ट, जिसमें ये कैप, कैप लगी होती है। ये वाला कैप का बोल्ट खोलेंगे। देखो मैं दिखाता हूँ, ये देखो ये रहा, ये देखो ये रहा। अरे आजा भाई दिख जा। देखो ना ये, ये बोल्ट, ये बोल्ट हम खोलेंगे आठ नंबर के दो वाला। तो ये बोल्ट खोलेंगे इसको हम। तो फटाफट से इसे खोलते हैं और खोल के देखते हैं कि इसके अंदर जो ऑयल है वो काला हुआ है नहीं। वैसे तो ओवरऑल देखा जाए तो पूरा इंजन का ऑयल जो है काला हो गया होगा जहाँ तक मुझे लगता है। तो फटाफट ऑयल निकालते हैं। मैं तो हैरान हूँ यार देख के यार भाई, बिल्कुल ही एकदम मतलब एकदम वो हो गया जैसे रसमलाई की रबड़ी नहीं होती <laughs> ख़राब हो जाती है जब ऐसी शक्ल हो जाती है ना। शुरू शुरू में तो पीली रहती है वो, और बाद में जब ख़राब हो जाती है तो बिल्कुल एकदम वाइट कलर की ग्रेवी टाइप की बन जाती है, मतलब चॉकलेटी टाइप की, फंगस टाइप की टाइप। वही वाला सीन इसके साथ हो गया। मतलब इससे साफ पता लगता है अगर इंजन ऑयल में पानी मिक्स करोगे तो अब इंजन ऑयल का कलर कुछ इस प्रकार से होगा। तो फटाफट से बाहर निकालते हैं इसको।
दूध को ज़्यादा पका दिया और
हाँ ऐसा लग रहा है दूध को ज़्यादा पका दिया और रबड़ी वाला सिस्टम दे दिया। भाई साहब देख रहे हो, मतलब देख रहे हो भाई साहब कितना ज़्यादा इसमें ऑयल में पानी भरा हुआ है। ओ my God, oh my God, ये इंजन ऑयल है इसका, देख रहे हो। मतलब मैं तो हैरान हूँ भाई साहब, ऐसा लग रहा है जैसे कि वो बेसन के अंदर किसी ने पानी डाल दिया हो, ज़्यादा पतला कर दिया हो। तो फटाफट से इसके इंजन को हम सही तरीके से ओके करने के लिए इसके कंप्लीट इंजन ऑयल को बाहर निकालते हैं और पूरे इंजन ऑयल को बाहर निकालने के बाद इसके अंदर हम इंजन को फ्लश करते हैं। टी टी ऑयल की मदद से करेंगे हम, ठीक है ना। कस्टमर का कहना है टी टी ऑयल से करना, तो हम टी टी ऑयल से करेंगे, ठीक है। तो जिस प्रकार से गंदगी है इसके अंदर अभी पूरा निकलने देते हैं कम से कम कम से कम दस पंद्रह मिनट के लिए, उसके बाद आगे देखते हैं कहानी क्या है।
वैसे तो यार सभी चीज़ें इसमें ऑयल ऑयल फिल्टर वगैरह सब नया डालना चाहिए, बट अभी बात आ रही है इसके इंजन के फ्लश की। तो हमने इंजन फ्लश के लिए सबसे पहले इसका क्या करा, ऑयल फिल्टर बाहर निकाला है और इस ऑयल फिल्टर को हम पूरा कंप्लीटली डीजल से क्लीन कर रहे हैं, मतलब टीटी ऑयल से क्लीन कर रहे हैं। अगर आप चाहो तो टीटी ऑयल भी क्लीन कर सकते हो, आप चाहो तो आप इसको डीजल से भी क्लीन कर सकते हो, पर आपको मिट्टी तेल या पेट्रोल का इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आप ऐसा करते हो तो आपकी गाड़ी का जो ऑयल फिल्टर्स में जो रबड़ों की रिंग होती है वो ख़राब हो सकती हैं। अभी क्या करेंगे हम, सबसे पहले इसके इंजन फ्लश के लिए हमने ऑयल फिल्टर क्लीन कर लिया है, तो ऑयल फिल्टर को हमने लगा दिया, वापस से फिट कर दिया इसको, ठीक है, ताकि इसके इंजन के अंदर ऑयल सर्कुलेशन होता रहे। ये बहुत ही सिंपल और बहुत ही सस्ता मेथड बता रहा हूँ आपको मैं। अगर आपके पास पैसे हैं, बहुत अच्छा बजट है, तो आप बहुत अच्छे तरीके से भी ऑयल फ्लश कर सकते हो। उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाई हुई है ऑलरेडी, ओके। तो अभी मैंने क्या किया, इसमें गंदा इंजन ऑयल डाला है, जो काला इंजन ऑयल होता है वो डाला है मैंने इसके अंदर, जो गाड़ी का निकला होता है। देखो यार, मैं मानता हूँ कि इंजन ऑयल काला नहीं डालना चाहिए, पर सबका अपना बजट होता है। अगर मैं इसमें एकदम brand new fresh engine oil डालूंगा तो आपकी गाड़ी में जो इंजन के अंदर जो बहुत ज़्यादा जो पानी भरा हुआ है उसको निकालने में ही मुझे कम से कम साढ़े तीन से चार पाँच छः लीटर कम से कम इसमें ऑयल डालना पड़ेगा मुझे, और छः लीटर इंजन ऑयल नया बहुत महंगा पड़ जाएगा। तो एक अच्छी क्वालिटी का अच्छी कंडीशन में यूज्ड ऑयल मैंने इसमें डाल दिया है और इस गाड़ी को मैं स्टार्ट करके एक्सीलेटर दे रहा हूँ। With in a five to ten minute आपको स्टार्ट छोड़नी है गाड़ी और हल्का हल्का रैप करना है, जैसे कि बीस से तीस के आरपीएम आपको करने हैं। हल्के से आरपीएम बढ़ाकर भी छोड़ सकते हो। काफ़ी सारे लोग होते हैं जो रैप करते हैं बहुत ज़्यादा हैवी में, तो आपको बहुत ज़्यादा रैप नहीं करना है, तो आपको इससे दिक्कत आएगी अगर आप बहुत ज़्यादा रैप अप करते हो तो आप, ठीक है। तो अभी इसका जो ऑयल हमने डाला था पुराना इसके अंदर, वो सारा ऑयल हम इसका निकाल रहे हैं। आपको इंजन ऑयल जब निकालोगे तो आपको ज़्यादा गर्म में नहीं निकालना और ज़्यादा ठंडे में नहीं निकालना। और आपको जब तक इंजन फ्लश करना है, जब तक इस गाड़ी का जो इंजन का जो ऑयल का कलर है वो वाइट से सीधे डार्क ब्लैक नहीं हो जाता। तो अभी देखो इसका जो इंजन ऑयल का कलर है वो वाइट कलर से तो बिल्कुल हट गया है, पर हल्का सा इसका मटीला कलर इसमें आ गया है। तो इसका मतलब इंजन में जो पानी की मात्रा होती है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में ख़त्म हो चुकी है। तो अभी हम क्या करेंगे, एक बार फिर से इसको इंजन ऑयल को फ्लश करेंगे। इंजन ऑयल को फ्लश करने से पहले दो तीन चीज़ों को आपको खासकर ध्यान देना है। आपकी गाड़ी का एयर फिल्टर बॉक्स ओपन करना है और भी बहुत सारी चीज़ें ओपन करनी है, बताऊंगा कहाँ क्या करना है। सबसे पहले आप समझो, अब हम क्या करेंगे, थोड़ा डिफरेंट वे में इसका ऑयल फिल्टर वो मतलब ऑयल जो है फ्लश करेंगे। सबसे पहले हम लेंगे एक लीटर टीटी ऑयल, इसको एक डिब्बे में डालेंगे, एकदम साफ डिब्बे में डालना है, ये साफ डिब्बा एकदम डाल दिया है हमने। अब इस टीटी ऑयल को हम डालने के बाद एक लीटर के, जैसे इसमें अंदर टू पॉइंट टू लीटर के आसपास इसमें इंजन ऑयल डलता है, टू लीटर से ज़्यादा ही डलता है। तो हम क्या करेंगे, एक लीटर टीटी ऑयल लेंगे और आधा लीटर टीटी ऑयल और लेंगे एक डिब्बे में, ठीक है ना। पहले इसको वॉश करेंगे, गंदा बहुत ज़्यादा है, इसको पेट्रोल से हमने पूरा कंप्लीटली वॉश कर दिया है इसको। इसको पूरा डिटेल में वॉश करने के बाद हम इसके अंदर आधा लीटर, तकरीबन आधा लीटर के आसपास टीटी ऑयल मिक्स करेंगे। अब देखो यहाँ पर मैंने क्या किया है, यहाँ पर मैं इसमें आधा लीटर टीटी ऑयल मिक्स कर रहा हूँ। ये क्यों कर रहा हूँ, काफ़ी सारे लोगों के मन में वहम आएगा, मैं बता देता हूँ। टीटी ऑयल से या डीजल से इंजन फ्लश करना बड़ी हैवी गाड़ी का ठीक नहीं होता है। आप बिल्कुल अगर उसमें, जैसे मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, अगर आप अपनी मोटरसाइकिल में टीटी ऑयल डाल रहे हो तो आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होने वाली है, ओके। सेल्फ वगैरह मारोगे आप, उससे ही आपकी गाड़ी इंजन फ्लश होगा। तो इसीलिए हम क्या करेंगे, आधा लीटर टीटी ऑयल डालने के बाद इसके अंदर आधा लीटर इंजन ऑयल डालेंगे, ठीक है। अब ये आधा लीटर आठ सौ तीन सौ ग्राम के आसपास ऑयल डाल के इसमें इसको पूरा हम बनाएंगे दो लीटर के आसपास को। अब इस पूरे दो लीटर को बनाने के बाद हम इस पूरे के पूरे मटेरियल को इंजन में डालेंगे।
अब जब हम इंजन में डालेंगे तो ये गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, पर हम इसमें सेल्फ का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि कभी क्या होता है हैवी सीसी की गाड़ी में अगर आप डीजल डाल रहे हो या फिर मिट्टी तेल डाल रहे हो या कुछ भी ऐसा डाल रहे हो तो आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है, क्योंकि उस इंजन में पावर पंप कंप्रेसर नहीं बनता है और भी बहुत सारे रीज़न होते हैं। तो ये डाल दिया है हमने इसके अंदर और सेल्फ के हम लगा रहे हैं। पर इस सिचुएशन में आपकी गाड़ी का एयर फिल्टर बाहर निकलना होना चाहिए। अगर नहीं निकला होगा तो आपकी गाड़ी में जितने भी पानी है, ये देखो इसके एयर फिल्टर में पानी भरा पड़ा बहुत ज़्यादा मात्रा में। अब ये सारा ही पानी आपको निकालना है। काफ़ी सारे लोग होते हैं जो एयर, मैं बता देता हूँ, जो नॉर्मली हीरो की स्प्लेंडर वगैरह गाड़ियाँ होती हैं या फिर बजाज पल्सर वगैरह होती हैं, वो पानी में भीगने के बाद, एयर फिल्टर भीगने के बाद पानी में इस गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है। पर ये जो काफ़ी हैवी सीसी की जो गाड़ियाँ होती हैं इनमें ऐसा नहीं होता। इनमें अगर एयर फिल्टर हल्का फुल्का गीला हो भी गया है तो आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि और भी बहुत सारे सक्शन सिस्टम होते हैं। अभी क्या हो रहा है देखो, ये पूरा का पूरा एयर फिल्टर ना पानी में गीला हो गया है, तो इसको हम चेंज करेंगे। काफ़ी सारे लोग होते हैं जो इसको चेंज नहीं करते, वो धूप में सुखा देते हैं या हवा वगैरह मार के चला देते हैं। ये ज़्यादा महंगा नहीं आता भाई, ये सिर्फ और सिर्फ एक सौ साठ रुपये का आता है। अब ये देखो, जो हमने डीजल इसमें डाला था, टी टी ऑयल डाला था हमने इसके अंदर तकरीबन दो लीटर इंजन ऑयल के साथ, वो निकालने के बाद हमारा जो इंजन है अंदर से नीट एंड क्लीन हो चुका है। अभी हम क्या करेंगे, ये पूरा दिखाता हूँ आपको मैं, ये देखो पूरा कंप्लीटली इसके अंदर की जो गंदगी है वो निकल चुकी है। अब इसके अंदर पानी वाली फीलिंग, वो चॉकलेटी वाली वाइट वाली फीलिंग नहीं आ रही है, देखने को नहीं मिल रही है। तो ये भी कहीं ना कहीं एक वेल एंड गुड पर्सनैलिटी है इस गाड़ी को लेकर। हैवी सी गाड़ी भाई ध्यान देना पड़ता है। अब हम क्या करेंगे, फाइनल स्टेज में पहुँच गए हैं। इसमें हम इंजन ऑयल डालेंगे मोटुल का, और इसके साथ हम डालेंगे एब्रो कंपनी के ऑयल ट्रीटमेंट के दो डिब्बे, ताकि इंजन के अंदर स्मूथनेस, चिकनाहट बनी रहे। और ये सारा कुछ करने के बाद हम इसके अंदर एयर फिल्टर नया डालेंगे। पर मैं आपको छोटी सी बात बता देता हूँ, ये जो ऑयल ट्रीटमेंट के डिब्बे हैं इनका कोई प्रमोशन नहीं है, आपकी मर्जी है डालो या मत डालो, पर आपको एक अच्छे ग्रेड का इंजन ऑयल डालना है। मैं इसमें फुल्ली सिंथेटिक ऑयल के साथ एक ऑयल ट्रीटमेंट के दो डिब्बे इस्तेमाल कर रहा हूँ। इससे इंजन के अंदर जो भी वियर एंड टीयर हुआ है वो ख़त्म होगा, और आपकी गाड़ी में जो भी रेसेस पड़े हैं इंजन के अंदर, क्योंकि आपने पानी में चलाई है, तो वो भी कहीं हद तक हम मतलब ख़त्म हो जाएगी। और ये एक जो गाड़ी है ये काफ़ी हैवी सीसी की गाड़ी है, इसके खर्चा बहुत ज़्यादा आता है इंजन में, तो हम किसी भी चीज़ को लेकर लापरवाही नहीं करेंगे। इसीलिए हमने ऑयल ट्रीटमेंट का इस्तेमाल करा ताकि ऑयल ट्रीटमेंट इंजन के अंदर जो पार्ट्स होते हैं उसमें चिपक जाए, और चिपकने से आपकी जो गाड़ी होती है इसके अंदर जो वाइब्रेशन होती है वो ख़त्म कर दे और आपकी गाड़ी बढ़िया तरीके से परफॉर्मेंस में आ सके। अभी राइट नाउ ये सारा काम कर दिया है हमने, ऑयल ऑयल का सारा काम हो गया, देख ही लिया आपने, जैसे कि देख रहे हो आप इस वक्त हम जल्दी फटाफट से ऑयल ऑयल डालते हैं, ऑयल ट्रीटमेंट डालते हैं। इन सभी चीज़ों के बाद आपको करना क्या है, इसको फाइनल स्टेज में लाने के लिए आपको एयर फिल्टर नया डालना है। अब जो एयर फिल्टर है मैं बता देता हूँ, ये जो एयर फिल्टर होता है ये बिल्कुल ब्रांड न्यू नया फिल्टर जो होता है सस्ता आता है, एक सौ साठ रुपये का एयर फिल्टर आता है। इसको आपको नया डालना है और वो गाड़ी को फिट कर देना है। और ये सारा कुछ करने के बाद गाड़ी एकदम चमाचम करके कस्टमर को दे देनी है। मैं उम्मीद करता हूँ ये जो वीडियो है ना आपको पसंद आई होगी। आप इस वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, और कोई भी क्वेश्चन है तो हमें कमेंट करके या इंस्टाग्राम पे कमेंट करके बताना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट टाइम।